आत्मे घाती हमले का अलर्ट जारी किया गया है सुन्दर बनी नशेरा और राज़ोरी में हमले की आश्वंका जुताई गई है जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले का अलर्ट आतंकियों की खिलाफ आक्शन शुरू जम्मू कश्मीर में चप्पे चप्पे पर पहड़ा जम्मू कश्मीर में अगले 30 घंटे सुरक्षा बलके जबानों के लिए हम है क्योंकि खुफिया जेंसी ने जम्मू कश्मीर के अलग-अलग जगों पर बड़े आत्मगाती हमले की आश्वंका जताई है खुफिया सूत्रों की माने तो पाकिस्तान से आया आतंकी आत्मगाती हमले की फिराक में है खबरों के मुताबिक पाकिस्तानी आतंकी अगले दो दिनों में सुन्दर बनी लंबेरी, नौशेरा, राज़ोरी और जम्मू में आत्मगाती हमले कर सकते हैं इन आतंकियों के टार्गेट पर सुरक्षा बलों के शिवेर, चेक पोस्ट और सरकारी संस्थान हो सकते हैं इस आतंकी हमले की आश्रंका के बाद पुलिस कंट्रोल रूम की तरफ से सेना, CRPS, BASF, जम्मु कश्मीर पुलिस के सबी अधिकारियों को अलर्ट कर दिया गया ताकि आतंकियों के नापाक मनसूबों को अनजाम देने से रोका जा सके इस आत्मागाती हमले की अलर्ट के बाद सुरक्षा बलके जवान और जम्मु कश्मीर पुलिस आक्शन में आ गई जम्मु कश्मीर के सेंसिटिव इलाकों में पहरेदारी तेज हो गई जगा जगा सर्च ओपरिशन चलाए जाने लगे इस बीच कठुआ में दो आतंकियों के आने की खवर पर बोलिस आ सेना चोकन्मी हो गई यही नहीं जम्मु कश्मीर के डीजिपी ने आतंकियों को खुला चैलेंज दे दिया कि आतंक फैलाने वालों का जड़ से खात्मा कर दिया जाएगा और आतंकियों के मददगारों को पच्चता ना पड़ेगा उन लोगों को हम खवरदार कर रहे हैं कि यो तो मरेंगे उनका कोई आगे पीछे नहीं है उनके बाल बच्चों को छोड़ कर वो है भी की नहीं हमें पता नहीं है जलों से उठा के ला रहे हैं किस को ला रहे हैं यहां के लोग जो उनको सपोर्ट करने के लिए बीच-बीच में कोशिश कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा पस्ताएंगी क्योंकि उनके घरबाले, उनका स्टेक यहां पर उनकी जमीन है, उनकी जायदाद है, उनकी नोकरी है, उनकी पगिचे है तो वो इसमें डेस के गुरुध अगर कोई इस तरीके से काम करेगा बहुत ज़्यादा नुसान ठाएगा से आतंकी हमले के अलर्ज के बाद से ही जम्मो कश्मीर के अलग-अलग इलाखों में सर्च ओप्रेशन तेज हो गया आतंकियों के खिलाफ सर्च ओप्रेशन की तस्वीरे जम्मो कश्मीर के अधमपूर से भी आई आतंकी हमले के अलर्ज के बाद से सुरक्षाबल फुल आक्शन में है सावा में भी जम्मो कश्मीर के डोटा से आई ये तस्वीरे देखिए घने जंगलों में सुरक्षाबलों के जवान तलाश्री अभ्यान करते दिखे ये वही लाका है जहां आतंक्यों से मुठ भेड के दौरान जम्मो कश्मीर पुलिस का एक कॉंस्टेबल घायल हुआ था अभी की जो सिचुएशन वो ये है कि अल्मोस्ट जहां पे जो इंसिडेट हुआ था उसके काफी दूर दूर तक हमने सर्च किया हुआ है और आगे भी सर्च कर रहे है मैं आपके मादम से जरूर ये पताना चाहूँगा कि यहां की जितनी भी अवाम है उनका बहुत अच्छा साथ जो सिक्रिटी फोर्से से उनको मिल रहा है हमारे पास खबर भी आ रही है और उनकी जो मुवमेंट है उनकी मुवमेंट का हर गंटे में हमें पता भी लग रहा है उधर रियासी आतंकी हमले के मामले में भी जम्मु कश्मीर पुलिस आक्शन में है पचास संग दिग्दों को हिरासत में लेकर पूछताच की जा रही है बीटे नौ जून को रियासी में श्रधालों से भरी बस पर आतंकीों ने हमला कर दिया था जिसमें नौ श्रधालों की मौत हुई थी जम्मु कश्मीर में पिछले चार दिनों में चार बड़े हमले से धहशत फैल गई है इसलिए इतली जाने से पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आतंकी घटनाव को लेकर हाई लेवल बैचक की क्योंकि रियासी कठुआ डोडा में आतंकी हमलों में दस लोगों की जान चली गई और सेना का एक जवान शहीद हो गया यही वज़ा रही कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी एनसे अजीद दोभाल समेथ सुरक्षा एजेंसियों के काई बड़े अधिकारियों के साथ बैचकी और आतंकीों के खिलाफ कड़ी का रवाई का निर्देश दिया